JABALPUR के सेंट अलॉयसिस सीनियर सेकण्डरी स्कूल पोलीपाथर में नौवीं के छात्र के साथ रैगिंग का मामला सामने आया है। रैगिंग का मामला सामने आने के बाद परिजनों द्वारा स्कूल प्रबंधन से इसकी शिकायत के बाद कार्रवाई न किए जाने के बाद परिजनों ने इसका विरोध किया। छात्र के साथ रैगिंग की घटना की जानकारी एनएसयूआई कार्यकर्ताओं को लगने के बाद कार्यकर्ता स्कूल प्रबंधन के पास पहुंचे और रैगिंग करने वाले छात्र पर कार्रवाई की मांग करने लगे। स्कूल प्रबंधन द्वारा जब इस घटना पर कोई ठोस जवाब न देने पर कार्यकर्ताओं ने स्कूल में रखे पौधों के गमलों को तोड़ दिया। घटना के संबंध में एनएसयूआई कार्यकर्ताओं का कहना है कि उन्हें पीड़ित छात्र के परिजनों के द्वारा सूचना मिली थी कि उनका बेटा सेंट अलॉयसिस सीनियर सेकण्डरी स्कूल पोलीपाथर में नौवीं कक्षा में पढ़ता है। 27 जनवरी 2024 को उनका बेटा स्कूल गया था। स्कूल के अन्य छात्रों द्वारा उसकी रैगिंग की गई, जिस कारण वो शारीरिक और मानसिक रूप से प्रताड़ित हुआ। इस घटना की जानकारी स्कूल प्रबंधन को दी गई, लेकिन स्कूल प्रबंधन ने कोई कार्रवाई नहीं की। पीड़ित छात्र के परिजनों ने स्थानीय ग्वारीघाट थाने में भी इसकी शिकायत की थी, लेकिन पुलिस द्वारा भी किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं की गई। छात्र संगठनों ने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर 48 घंटे के अंदर स्कूल प्रबंधन इस घटना के दोषियों पर कार्रवाई नहीं करता तो उग्र प्रदर्शन किया जाएगा। इधर स्कूल प्रबंधन का कहना है कि इस घटना की जानकारी उन्हें मिली है। पीड़ित छात्र और दोषी छात्रों के परिजनों को बुलाकर उन्हें इस घटना की जानकारी देकर भेज दिया गया है। एनएसयूआई कार्यकर्ता स्कूल टाइम में जब बच्चे पढ़ रहे थे उस समय आए और नारेबाजी करते हुए स्कूल परिसर में रखे गमलों को तोड़ दिया। एनएसयूआई कार्यकर्ताओं द्वारा स्कूल में गमले तोड़ने की शिकायत स्थानीय थाने में दी गई है। बहरहाल अब देखना है कि एनएसयूआई द्वारा 24 घंटे की मोहलत के बाद स्कूल प्रबंधन क्या कार्रवाई करता है। JABALPUR से वाजिद खान की रिपोर्ट।
सेंट्रल स्कूल में नाइन्थ क्लास के बच्चे के साथ रैगिंग होना, उसके बाद एक हफ्ते में कार्रवाई ना होना, ना ही उस पर कोई जांच की घटना सामने आना, ये स्पष्ट होता है कि कहीं ना कहीं प्रचार लापरवाही का साबित हो रहे थे। आज एनएसयूआई छात्र संगठन ने उनसे मुलाकात करी, परंतु वो आ नहीं रहे थे बाहर, जिससे एनएसयूआई छात्र संगठन ने प्रदर्शन किया। कोई परिजन हमारे साथ उपलब्ध मौजूद थे, उनने आक्रोशित होकर तोड़फोड़ करी है, जिसकी हम घोर निंदा करते हैं। अगर 48 घंटे के अंदर प्रचार पर कार्रवाई नहीं होती तो एनएसयूआई उग्र प्रदर्शन करेगी।
ये एनएसयूआई का करके कोई बीस पच्चीस लोग आए हैं हमारे स्कूल में। स्कूल जब चल रहा था उनको बताया गया है स्कूल अभी जारी है, आप लोग क्या बताना चाहते हैं। वो पूरा नारा लगा रहे थे और घुसते ही हमारा स्कूल के दो तीन गमले को तोड़े हैं और हम उनको बोले आपसे हम मिलेंगे ऑफिस में, अंदर आइए। वो आने के लिए तैयार नहीं थे, तो फिर मैं उनको बाहर जाके मिला। मिलने के बाद उन्होंने बोला कि आपने कुछ बच्चे के साथ वो कुछ हुआ घटना, उसको आपने क्या किया है। मैंने बताया उसी घटना के बारे में मैं अभी पाँच मिनट पहले तीनों पेरेंट्स को बुला के जो भी बच्चे हैं उनके बीच में गलती हुआ है उनको समझा के पेरेंट्स को भी आ, क्या किए हैं उसे बताकर भेजे हैं बोले। मैं इसके अलावा आपने जो जानकारी लेने आए हैं तो आप हमारे गमला क्यों तोड़े हैं, वही हमने पूछा है उनको। और उनका कोई सही परिचय भी नहीं दिया, उनके पास पूरा जानकारी भी नहीं थी।
ये सूचना आपने पुलिस को दी, घटना जो हुई आपके यहाँ?
नहीं, वह अभी आए हैं, उनका सूचना हमने दे दी दिए हैं।
सर आपका नाम क्या है?
Father Wilson, manager Saint Aloysius school.
Thank you.